हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों आज के दिन तो पूरा बाजार लाल रंग में ही रंगते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो डेफिनेटली यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वेल एक्सपेक्टेड था कि आज के दिन बाजार में अच्छी खासी गिरावट होने वाली है। कल के वीडियो उसमें ऑलरेडी मैंने आप लोगों के बात बता के रखी हुई थी, उसमें उसके पीछे कोई रॉकेट साइंस नहीं था। लगातार अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो बुल्स ज़बरदस्त बाजार को हावी मतलब होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं एंड बेयर्स को कोई मौका ही नहीं मिल रहा था। कुछ तो रीज़न चाहिए ना बाजार तोड़ने के लिए। सो, कल का दिन अगर हम लोग बात करें, यस्टरडे की बात करें तो बेयर वालों को लेट नाइट तो पता चल गया कि भाई कल मतलब टुमारो मतलब आज तो ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे बाजार तोड़ने का मौका है और ये मौका वो खोना नहीं चाहते, ठीक है, क्योंकि एकदम से चीज़ें रेडीमेड हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी। सिर्फ उनका यहाँ पे प्रेशर क्रिएट यहाँ पे करवाना था, ज़बरदस्त बिकवाली यहाँ पे करनी थी एंड हर किसी को यहाँ पे पता ही था कि आज के दिन बाजार गिरेगा, बस कितना गिरेगा वो एक देखने वाली बात थी। सो ज़बरदस्त तरीके से बेयर्स ने चारों तरफ से जितना हो सके हमला यहाँ पे कर दिया है एंड उसी का परिणाम है आप यहाँ पे देख सकते हो सेंसेक्स लगभग 1600 पॉइंट मतलब सवा दो परसेंट के आसपास हम लोग को CRASH होते हुए देखने को मिल चुका है। एंड NIFTY की अगर हम लोग बात करें तो 460 पॉइंट लगभग 2% से ज़्यादा NIFTY 50 हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला है। और अगर आप शुरुआत भी देखोगे NIFTY की तो बहुत बड़ा गैप डाउन, ठीक है, आप यहाँ पे प्रीवियस क्लोजिंग देख सकते हैं एंड ओपनिंग देखिए, बहुत बड़ा हम लोग को गैप डाउन देखने को मिला था। उसके बाद कोशिश भी की थी, आप चेक कर सकते हैं, बुल्स ने थोड़ी कोशिश की बाजार को ऊपर लेके जाने के लिए, बट बेयर्स वालों के पास आज के दिन सॉलिड सॉलिड कॉन्फिडेंस यहाँ पे था। एंड उसके बाद आप देख सकते हो जिस प्रकार से उन्होंने हैमरिंग किए बाजार में, ये तो जैसे मैं कहता हूँ कि साढ़े तीन बजे बाजार क्लोज हुआ इसीलिए ठीक है, वरना ये शायद से और इसको 500 पॉइंट से भी नीचे लेकर जाने के लिए मतलब लेकर जा सकते थे। इतना ज़बरदस्त वो कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ पे हम लोग को वर्क करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे थे। उनके पक्ष में ही सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही थी। एंड इतने टाइम से अगर हम लोग यहाँ पे कहें, इंडेक्स भी एकदम जोश के साथ भाग रहा था, ठीक है। 5 दिन का अगर हम परफॉर्मेंस देखें, महीने भर का परफॉर्मेंस देखें, 6 महीने का परफॉर्मेंस देखें, एक साल का परफॉर्मेंस देखे, 5 साल का परफॉर्मेंस देखे, एकदम ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है। सो बेयर्स की अगर हम लोग बात करें, उनको भी रीज़न चाहिए मार्केट तोड़ने के लिए, एंड अगर ऐसा रीज़न अगर मिल गया तो फिर उसका वो तो फ़ायदा उठाएंगे ही उठाएंगे। एंड यही नज़ारा हम लोग को आज के दिन देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो बेसिकली बाजार गिरा क्यों, उसके पीछे का मेजर कारण हर किसी को यहाँ पे पता ही है, जो कि ऑलरेडी कल के दिन हम लोग को पता चल ही चुका था, वो था HDFC BANK। Yes, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे बना चुका हूँ।
जो हमारा दूसरा चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES, ये देखिए छः महीने पहले भी इसके ऊपर वीडियो बनाया था कि एमआरएफ भी नहीं एंड रिलायंस भी नहीं, शेयर बाजार का असली बादशाह अगर कोई है दोस्तों तो वो ये हम लोगों को स्टॉक देखने को मिल जाता है। तो इसी के ऊपर मैंने वीडियो बनाया था, ठीक है। तो इसमें HDFC BANK की बात की थी। सो इसके पीछे लॉजिक क्या है, रीज़न क्या है, सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे कवर की थी। एंड उसी मतलब ये जो थियोरी मैंने कवर की थी उसका प्रैक्टिकल आज बहुत सारे लोगों ने देख लिया। सो अगर आप चाहो तो इस वीडियो को भी गो थ्रू कर सकते हैं, इसका लिंक मैं ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आपको थोड़ा सा और डिटेल में चीज़ें समझने को यहाँ पे मिल जाएंगी। क्योंकि आप सभी लोगों को पता ही है दोस्तों कि HDFC BANK, ठीक है, बहुत सारे, अ, मतलब इनडायरेक्टली कनेक्शंस यहाँ पे रखता है। एंड कल के दिन की अगर हम लोग बात करें यस्टरडे की, तो HDFC BANK का जो एडीआर था वो ज़बरदस्त हम लोग को गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। तो इससे तो अनुमान लग ही गया था कि भाई HDFC BANK आज गिरेगा, और HDFC BANK अगर गिर जाता है फिर वो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है कि वो एंटायर बैंक NIFTY को भी नीचे लेकर आ जाता है, जो कि आप देख सकते हो 2000 पॉइंट से भी ज़्यादा की गिरावट बैंक NIFTY में हुई है, ठीक है, साढ़े चार से सवा चार परसेंट की गिरावट, एकदम मैसिव गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड अगर बैंक NIFTY गिर जाता है तो आप सभी लोगों को पता है NIFTY फाइनेंशियल सर्विसेज ये भी गिर जाता है, सवा चार परसेंट की गिरावट यहाँ पे भी। एंड NIFTY फाइनेंशियल सर्विसेज का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन NIFTY 50 में होता है, तो ये लूप रहता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने आप लोगों को बताया था कि क्यों HDFC BANK इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर HDFC BANK रॉकेट बना तो वो NIFTY 50 को भी रॉकेट बनाने का दमखम रखता है अब अकेले अपने दम के ऊपर। और अगर HDFC BANK अकेला गिरा तो वो भी आप देख सकते हो कि कैसे बाजार को अकेले अपने दम पर गिरा सकता है। सो इसीलिए 2% से भी ज़्यादा की गिरावट आज के दिन हम लोग को इंडेक्स लेवल पे NIFTY 50 पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो बाकी जितने भी सेक्टर थे वहाँ पे भी हम लोग को लाल निशान जरूर देखने को मिला, बट हर एक जगह पे आप देख सकते हो NIFTY बैंक, फाइनेंशियल सर्विसेज यही सबसे ज़्यादा हम लोग को पिटते हुए देखने को मिले थे। देन NIFTY फाइनेंशियल सर्विसेज की अगर हम लोग बाकी इंडेक्स की बात करें, देन सरकारी बैंक्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, प्राइवेट की बात करें, तो यही सबसे ज़्यादा हम लोग को सेक्टर पिटे हुए देखने को यहाँ पे मिले थे। मतलब जिनके PORTFOLIO में फाइनेंस से जुड़े हुए स्टॉक्स रहेंगे, ठीक है, उनका PORTFOLIO आज कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे मतलब लाल रंग में रंगा होगा। जिनके पास फाइनेंस से जुड़े हुए ज़्यादा शेयर्स नहीं होंगे तो शायद से उनको इतना झटका लगा नहीं होगा। सो ये चीज़ हम लोग को आज के दिन देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें, बोलते हैं ना यहाँ पे रेसिपी में तड़का लग गया, ठीक है, तो तड़का किस चीज़ के चलते लग गया? डाउ जोन्स के चलते। कि कल के दिन की बात करें तो चलिए डाउ जोन्स कोई मैसिव गिरावट तो नहीं थी, बट फिर भी सवा दो सौ पॉइंट की हम लोगों को नेट गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी। मतलब क्या है कि पहले से ही माहौल ख़राब था कि भाई कुछ तो बाजार क्या करता है, उम्मीद लेकर चलता है कि किधर से तो थोड़ा सा प्रेशर कम हो जाए। तो पहले से पता था HDFC BANK गिरेगा तो ये तो हो हल्ला मचा ही देगा, डाउ जोन्स तो थोड़ा बहुत कुछ मदद कर दे, ऊपर हरे निशान में जाए तो वो भी नहीं, उसने भी थोड़ा बहुत प्रेशर ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ था। तो इससे यहाँ पे क्या हो रहा था कि यस और भी बियर्स का कॉन्फिडेंस हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा था। सो उसके बाद जैसे कि आपको मैंने बताया कि और भी अदर सेक्टर्स रहते हैं, अदर पैरामीटर्स होते हैं जो कि बाजार को संभालने की कोशिश करते हैं, तो मार्केट उनके और भी थोड़ा सा देख लेता है कि भाई HDFC BANK तो टूटने ही वाला है, हो सके तो आप थोड़ा बचा लेना। तो उसमें सेकंड नंबर पे कौन यूजुअली देखने को मिल जाता है, तो रिलायंस इंडस्ट्री की ओर देखा जाता है इंडिविजुअल बेसिस के हिसाब से। तो रिलायंस इंडस्ट्री भी आप देख सकते हो आज के दिन।
लगभग लगभग एक परसेंट हम लोग को गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। बीच में थोड़ी कोशिश जरूर की थी रिलायंस ने, शुरुआत गैप डाउन वाली थी, बाद में हरे निशान में भी आया था, बट पूरा मार्केट का सेंटीमेंट ही नेगेटिव था, जो हाथ में लग रहा था उसको यहाँ पे बेचे जा रहे थे एंड इसी चीज़ के चलते रिलायंस भी गिरा तो और हम लोग को ये तड़का भी लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल गया। देन उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जैसे फाइनेंशियल सेक्टर है तो वैसे ही आईटी सेक्टर भी इंपॉर्टेंट रहता है। तो आईटी सेक्टर की ओर भी देखा जाता है तो वहाँ पे तो दो ही बड़े प्लेयर हैं, अगर वो दो बड़े प्लेयर नाराज़ हो गए तो वो आईटी सेक्टर को भी ले डूबेंगे। तो उसमें अगर देखा गया दोस्तों तो इन्फोसिस है, तो चलिए भाई एटलीस्ट इन्फोसिस ने कोई बड़ी गिरावट तो नहीं दिखाई, ये कोई बड़ी तेज़ी नहीं है, हरा निशान देखने को मिल रहा है, बट सिर्फ नौ रुपये दस रुपये ही आप लोगों को ऊपर देखने को मिल रहा है। एंड टीसीएस की भी बात करें तो ये भी हम लोग को हाफ परसेंट ही ऊपर देखने को मिला। बट चलिए अच्छी बात यह है कि इनकी ओर से प्रेशर देखने को नहीं मिला। अगर इनके दोनों के ओर से अगर प्रेशर देखने को मिलता तो फिर ये जो NIFTY है वो आराम से कंफर्टेबली फिफ्टी प्लस और हम लोग को नीचे जाते हुए, मतलब फाइव हंड्रेड प्लस नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता था। सो, यही सबसे मेजर रीज़न आज के दिन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है कि HDFC BANK का मूड खराब यहाँ पे हो गया करके। ठीक है, नंबर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो नंबर्स तो हमेशा की तरह इनके ऐसे ही रहते हैं, ओके ओके टाइप के, खास करके जो मर्जर यहाँ पे मारा गया है उसके बाद ये बैंक का मतलब हम कह सकते हैं जो साइज़ है वो अब कुछ ज़्यादा ही बड़ा हुआ है। पहले से HDFC BANK कोई कम छोटी थी, पहले ही इतनी बड़ी कंपनी प्लस उन्होंने HDFC लिमिटेड के साथ मर्जर यहाँ पे कर लिया, तो साइज़ अभी इनका इतना बड़ा यहाँ पे हो चुका है। सो एक्सपेक्टेशन ओवर एक्सपेक्टेशन का ये शिकार होते रहेंगे और ये कोई नई बात नहीं है। अगर आप चेक भी करोगे ना इनके आने वाले क्यू फोर के नंबर, then again Q one के नंबर, क्यू टू के नंबर, क्यू थ्री के नंबर, ये अभी बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग रहने वाले हैं। ठीक है, सो देखा गया तो यही नज़ारा हम लोग को मैक्सिमम टाइम रिपीट होते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एक आध बार तेज़ी ज़रूर आएगी, बट यूजुअली हम लोगों ने देखा है कि नंबर्स के बाद बाजार में हम लोग को गिरावट ही देखने को मिल जाती है बिकॉज ऑफ ओवर एक्सपेक्टेशन। तो ये चीज़ें हम लोग को लगातार कंटिन्यू होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। एंड देन अगर हम लोग बात करें जो फसाद की जड़ था वो तो HDFC BANK ही था। एंड अगर HDFC BANK गिरा, ठीक है, तो ये तो बैंकिंग सेक्टर का नंबर वन लीडर, तो बाकी अपने प्लेयर्स को भी जो कि उसी साइज, साइज के तो नहीं कह सकते बट उसी के आसपास सेकंड थर्ड फोर्थ पोजीशन पे काम करते, उनका भी मूड उन्होंने खराब कर दिया, जैसे कि ICICI bank. So ICICI bank भी आप देख सकते हो बैंक NIFTY इंडेक्स लेवल पे भी डायरेक्ट NIFTY फिफ्टी में भी बड़ा कंट्रीब्यूशन देता है, तो ये भी बेवजह तीन परसेंट गिर गया। वैसे तो देखा गया आईसीआईसीआई बैंक के नंबर इसके पहले जितने भी क्वार्टर के नंबर हुए आईसीआईसीआई बैंक के नंबर एकदम कमाल के थे, इसलिए तो आप देख सकते हो कि बैंकिंग इंडस्ट्री में रहने के बावजूद इसने पाँच साल में सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है, नेट रिटर्न डेढ़ सौ परसेंट के आसपास। तो आज के दिन की गिरावट ये तो बस खामा का गिरावट है, क्योंकि HDFC BANK गिर गया तो उम्मीद ये भी रहेगी कि इनके भी नंबर शायद से खराब आ जाए करके। सो होंगे नहीं होंगे वो तो वक्त ही बताएगा। देन उसके बाद कोटक महिंद्रा बैंक, इसमें भी ज़बरदस्त गिरावट यहाँ पे होती हुई देखने को मिली, पौने चार परसेंट, बहुत मुश्किल से ये वापस कमबैक यहाँ पे कर रहा था। तो यहाँ पे भी हम लोग को HDFC BANK के चलते प्रेशर देखने को मिला। एक्सिस बैंक की भी बात करें, यहाँ पे भी प्रेशर देखने को मिला। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो इधर भी डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिली। तो कुल मिला के कहानी क्या निकली दोस्तों कि एक मेजर रीजन क्या है, yes HDFC bank, that's it.
HDFC bank यहाँ पे टूटा तो इसी चीज़ के चलते बियर का आज कॉन्फिडेंस यहाँ पे एकदम हायर लेवल पे था कि भाई HDFC bank गया तो बैंक NIFTY गया, बैंक NIFTY गया तो फाइनेंशियल सर्विसेज गया, फाइनेंशियल सर्विसेज गया तो NIFTY फिफ्टी भी गया, और जितना हो सके हैमर करते जाओ करते जाओ, और यही नज़ारा आज के दिन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो मेजर रीजन ऑलरेडी हम लोग को पता था, ये तो जस्ट एक फॉर्मेलिटी वाला वीडियो है, आप चाहो तो ऐसा भी यहाँ पे कह सकते हो। I know अभी नेक्स्ट सवाल यही रहेंगे कि अभी आगे क्या होगा करके, तो इससे कोई दुनिया खत्म नहीं होती है, शेयर मार्केट ऐसा ही चलता है दोस्तों, कभी तेज़ी रहेगी कभी मंदी रहेगी, ठीक है, कोई ताला नहीं लगा है HDFC bank के ऊपर, बट येस कोई ना कोई तो कारण मिलना चाहिए। जैसे बुल को कारण मिल रहा था बाजार को भगाओ, तो वैसे आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो बेयर को बहुत ही प्री डिफाइंड कारण यहाँ पे मिल गया। बाजार शुरू होने से पहले कल रात को इनको पता चला, फोन घूम चुके होंगे कि जितना हो सके हर जगह से यहाँ पे अटैक किया जाए, एंड वही चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल गई। और बाजार का सहारा लेने वाले भी बाकी के जो भी पैरामीटर थे वो भी किधर नज़र यहाँ पे नहीं आ रहे थे, तो इसी चीज़ के चलते अच्छा खासा गिरावट हम लोग को बाजार में देख, आज देखने को यहाँ पे मिल गया। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।